जैसा कि मैंने इस व्हाट्सएप के अंदर दो कम्युनिटी बना के रखा हूँ, तो आज मैं आप सभी को इस कम्युनिटी फीचर के पांच ऐसे महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं जो आपको यूट्यूब पे किसी ने भी नहीं बताया होगा और ये जानकारी आपको लाइफ टाइम काम आने वाला है, क्योंकि ये कम्युनिटी फीचर ना हटने वाला है और ना ही आप इसे हटा सकते हो। पॉइंट नंबर वन, मान लो कि आपको किसी ने कम्युनिटी में ऐड कर दिया और आप चाहते हो कि मुझे इस कम्युनिटी में नहीं रहना है और आपने गलती से कम्युनिटी को Exit कर दिया, तो अब क्या होगा? कम्युनिटी से तो आप Exit हो चुके हो। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने क्लिक किया टेस्ट के ऊपर, यहाँ पे मैं अनाउंसमेंट ग्रुप के ऊपर क्लिक किया। अभी नीचे वाला जो बंदे का नाम है वो राजा राम है, तो देख सकते हैं कि यहाँ पे ये लेफ्ट हो चुका है। जब भी आप Exit कम्युनिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करो तो इतना ध्यान रखना कि आप कम्युनिटी से नहीं, आप ग्रुप से भी Exit हो जाओगे। अब हम दूसरा पॉइंट पे बात करते हैं। अब आप सभी ये जानना चाहते होंगे कि यार अब कम्युनिटी से Exit हो तो हो कैसे। आप एक चीज़ का ध्यान रखना कि जब आप किसी भी कम्युनिटी में जुड़ोगे तो आप कम्युनिटी के उस अनाउंसमेंट ग्रुप में जुड़ोगे। जैसा कि देख सकते हो यहाँ पे एक न्यू कम्युनिटी का एक ऑप्शन दिख रहा होगा और साथ ही साथ आपको अनाउंसमेंट का भी ऑप्शन दिख रहा होगा। तो जब भी कोई कम्युनिटी बनता है तो उसके साथ साथ एक अनाउंसमेंट ग्रुप भी बनता है। देख सकते हैं जैसा कि रांची कम्युनिटी है तो इसमें सोलह ग्रुप जुड़े हुए हैं, है ना, और इसका जो अनाउंसमेंट ग्रुप है वो रांची वाला है। तो यहाँ पे इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से Exit होना है। आपको कम्युनिटी से Exit नहीं होना है, आपको अनाउंसमेंट ग्रुप से Exit होना है। तो यहाँ पे आपको Exit ग्रुप का ऑप्शन दिखेगा, देख रहे हो ना, यहाँ पे Exit ग्रुप का ऑप्शन है, तो यहाँ से आपको Exit होना है। अगर in फ्यूचर कभी आपको लगे कि यार मुझे इस कम्युनिटी में नहीं रहना है, इस अनाउंसमेंट ग्रुप में नहीं रहना है, तो आपको कम्युनिटी से Exit नहीं होना है। आपको यहाँ पे कम्युनिटी से Exit नहीं होना है, आपको अनाउंसमेंट ग्रुप से Exit होना है। तब जाकर आप कम्युनिटी से रिमूव हो जाओगे, हट जाओगे। तीसरा पॉइंट दोस्तों, यहाँ पे WhatsApp Community का तो फीचर आ चुका है, लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत आ चुकी है ये कि WhatsApp Community में किसी और को Admin बनाना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो चुका है। अभी तो यहाँ पे फीचर अपडेट के बाद ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो गया है, लेकिन पहले क्या था कि अगर आप किसी भी बंदे को कम्युनिटी में Admin बनाने जाओगे, यहाँ पे तीन डॉट पे क्लिक करना पड़ता था, व्यू मेंबर के ऊपर क्लिक करना पड़ता था, फिर यहाँ से आप उसे मेक Admin कर सकते थे। देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसे Admin बना दिया है। लेकिन अब ये नए अपडेट में क्या है कि आप कहीं से भी इसे Admin बना सकते हो। देख सकते हैं कि यहाँ से भी अगर हम लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे भी मेक Admin का ऑप्शन दे दिया है, पहले यहाँ पे नहीं था। तो आपने ये भी सीख लिया कि कम्युनिटी में Admin कैसे बनाएं। अब हम अगले पॉइंट पे बात करते हैं कि अगर आपने किसी कम्युनिटी को बनाया है तो आप उसमें से खुद, जैसे अगर आप किसी ग्रुप को बनाते हो, जैसा कि देख सकते हैं कि अभी हम इस ग्रुप को बनाए थे, तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं कि अपने आप को Exit कर सकते हैं। देख रहे हैं ना, इस ग्रुप से Exit हो गए, इसे हम डिलीट भी कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे डिलीट भी हमने कर दिया। लेकिन कम्युनिटी के साथ ऐसा नहीं है। अगर आपने कोई कम्युनिटी बनाया है, जैसा कि देख सकते हैं कि हमने ये कम्युनिटी बनाया है, तो यहाँ पे मैं इस कम्युनिटी से Exit नहीं हो सकता हूँ। हाँ, इस कम्युनिटी को मैं परमानेंट के लिए बंद कर सकता हूं। और ये जब हम बंद करेंगे तो जितने भी इस कम्युनिटी में लोग जुड़े होंगे सब हट जाएंगे, फिर से आपको कम्युनिटी बनाना पड़ेगा, तो आप ये नहीं कर सकते हो। अगला जो अंतिम पॉइंट है वो, जैसे आप ग्रुप से Exit होने के बाद उस ग्रुप को डिलीट कर देते हो, उस तरीके से आप कम्युनिटी को डिलीट नहीं कर सकते हो। देख सकते हैं यहाँ पे सेलेक्ट करने का भी ऑप्शन नहीं है। उम्मीद करते हैं कि आप सभी को आज का ये वीडियो जो हमारा स्पेशल कम्युनिटी फीचर के ऊपर था, आपको पांच महत्वपूर्ण जानकारी काफ़ी पसंद आई होगी और ये सीख आप आगे भी रखोगे। और हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब भी कर लेना।